पर जिस तरीके से ख़देला गया है अगर अपरादियों के साथ ऐसा करते तो शायद बिहार में अपराद कम होगा उन्हें कहा था कि आपका ऐसा कहना बिहार में हत्याओं को बढ़ावा देगा एक मुक्य मंत्री जो प्रदेश का ग्रह मंत्री है वो सोच भी कैसे सकता है कि उनके रहते प्रदेश में हत्या होगी और ना सिर्व उन्होंने सोचा इसको लेकर उन्होंने योजना भी बना दी कि हत्या होगी तो आपको सरकारी नौकरी दी जाएगी कहां है सरकारी नौकरी क्या हुआ उनकी हत्या हुई इतना शोर हला हुआ सब हुआ आज थंडे बसते में और जितनी हत्याइं बिहार में होई हैं चोटी सी बच्ची को रेप करकर उसका शव नदी में भैग दिया गया था वैशाली में हम लोग गया थे क्या हुआ उन हत्याओं का भैया जवाब देना मुख्यमंत्री नितीश कुमार चुपी साथ लेते हैं उसके बाद छड़े पॉइंट पर हम लोग ग्यारा पॉइंट है छड़े पॉइंट पर हम लोग बिहार में जितने लोग हैं जो शांती पूर्वक अपना हम लोग आंद मामहीम राजयपाल जी खुद यहां पर मौजूद नहीं थे पर उनके जो प्रोटोकॉल में जो ओफिसर हैं उनको अभी हम लोग देकर आयां बट संभवता फिर हम लोग दुबारा एक बार प्रयास करेंगे जब मामहीम यहां पर हो और उनसे व्यक्तिकत तौर पर क्योंकि जो बिंदू हम लोगों ने इसमें लिखे हैं वो उनको समझाना उनको बताना जरूरी है वो उनको समझाना जरूरी है संभवता वो बिहार के राज्यपाल है जानकारी उनको हर विशे की है पर जिस दृष्टी से हम लोग देख रहे है क्योंकि हम लोग आशिरवाद यात्रा पर हम लोग निकले थे हम लोग के पास हमारा कैडर आके हम लोग को इन तमाम बातों की जानकारी देता है तो हम लोग जिस दृष्ट्री से इसे देख रहे हैं इसमें सबसे पहले नंबर पर अब हम लोग कुछ नहीं कर रहे हैं बस एक मिनट में हम ले नंबर पर हम लोग उननेस लाग रोजगार का दिक्र किया है जो बिहार सरकार जिस वादे के साथ सरकार में आई थी और आज लगबग डेड़ साल बीतने के बाद मुझे लगता है शायद मैं दावे के साथ इस बात को कह सकता हूं कि उननेस लाग तो दूर उननेस आदमी खड़े करके दिखा दें जिनको इन्होंने रोजगार दिया है तो शायद हम लोग मानेंगे कि सरकार इस दिशा में रोजगार की दिशा में कुछ प्रयासरत है दूसरी बिंदू पर हम लोगों ने शराब बंदी की विफलता का जो खामयाजा गरी बिहारी भुगत रहे हैं उसका हम लोगों ने जिक्र किया है और ना सिर्फ जहरीली शराब से होने वाली मौत बलकि लाखो ऐसे गरीब हैं जिनको इस कानून का दो रुपयोग करकर जेलों में ठूसा गया है लाखो लोग प्रदेश भन में ऐसे बंद हैं जिनको इस कानून का दो रुपयोग करके उनको बंद किया गया और सब गरीब परिवार से आते हैं तीसरा जिक्र जो बिहार को राष्टी अंतराष्टी स्तर पर शर्म शार करती है मुजफर पूर के बाद हम लोगों ने कभी नहीं सोचा था कि पटना में बिहार में पुने ऐसी कोई घटना घटेगी बट पटना में जिस तरीके से बालिका सुधार ग्रह में छोटी छोटी बच्चियों को जबरन देवेपार में घसीटा जा रहा है इस बात का हम लोगों ने प्रमुकता से हम लोगों ने जिक्र किया है यह आप उस विक्ति को अनुसी दे देते हैं जिसके खिलाब बच्चियां बाइट दे रही हैं उनका नाम ले रही हैं तो संरक्षन प्राप्त है सरकार का इन लोगों चौते बिंदू पर हम लोगों ने जिक्र किया है अनुसूचे जाती जन जाती से आने वाले लोगों के उपर जिस तरीके से उत्पीरन बढ़ा है मुख्य मंतरी नितीश कुमार जी ने चुनाओं से पहले वादा किया था कि अगर किसी दलित परिवार में हत्या होगी तो उसे सरकारी नौकरी दी जाएगी उस वक्ट भी हम लोगों ने कहा था कि आपका ऐसा कहना बिहार में हत्याओं को बढ़ावा देगा एक मुख्य मंतरी जो प्रदेश का ग्रह मंतरी है वो सोच भी कैसे सकता है कि उनके रहते प्रदेश में हत्या होगी और ना सिर्व उन्होंने सोचा इसको लेकर उन्होंने योजना भी बना दी कि हत्या होगी तो आपको सरकारी नौक्री दी जाएगी, कहां है सरकारी नौक्री एक कोई दलित परिवार मुझे दिखा दें, एक कोई अनुसूचिजाती का परिवार मुझे दिखा दें जिस परिवार में हत्या हुई, इनके ग्रह जिले में हत्या है हुई है चोटे चोटे बच्चों का गला रेत कर उन्हें मार दिया गया है नालंदा की बात कर रहा हूँ और विभे नौर जिलों में एक जगा बता दें हम लोग जब डीम साब से बात करते हैं तो कहते हैं कि भाईया इसके उपर अभी कोई अधी सूचना ही नहीं आई ये है डेड़ साल में इनका कानून धरातल पर उतरता हुआ पांचवी बिंदू पर बिहार में जो अपरादे घटनाए घट रही है हत्या परण बलतका लूट मार बताईए बाखडगन जैसी जगा जहां कंधरे से कंधरा टकराता है भाईया दिन में चलने में वहां पर 14 करोड की आप लूट कर देते हैं आए दिन हत्याएं हो रही है एरपोर्ट बगले में है भाईया रुपेश क्या हुआ उनकी हत्या हुई इतना शोर हला हुआ सब हुआ आज थंडे बस्ते में और जितनी हत्याएं बिहार में हुई है चोटी सी बच्ची को रेप करकर उसका शव नदी में भैक दिया गया था वैशाली में हम लोग गये थे क्या हुआ उन हत्याओं का भाईया जवाब दे ना मुक्यमंत्री निदीश कुमार चुपी साथ लेते हैं उसके बाद छड़े पॉइंट पर हम लोग ग्यारा पॉइंट है छड़े पॉइंट पर हम लोग बिहार में जितने लोग हैं जो शांती पूरवक अपना हम लोगा भी आंदोलन भाईया शांती पूरवक था आंसू गैस पानी की बोचारे लाठियां सर भोड़ा गया पाउं टूटा भी हम लोग अस्पताल जा रहे हैं हम सबसे आगरा करूँगा रहिए गा उसमें और य जो इनोंने और यह इस से पूर में भी सिक्शकों पर हो चात्रों पर हो वाड्श सचीवों पर हो ममता हो आशाकर्मी हो जितने हैं जो जो अंदोलन पर बैटे सब के अंदोलन पे इनोंने लाठियां चलाई उसके खिलाफ हम लोगों ने महीम जी से आगरा किया है कि वह आज की तारीक में बिहार में शायद ही कोई ऐसा काम है जो बिना घूस दिये होता हो उस ब्रश्टाचार को मुक्य मंत्री भाईया नाम जबने से क्या होता है जीरो टॉलरेंस जीरो टॉलरेंस दिखता कहा है आपका करफशन के खिलाव संरक्षन प्राप्थ है आपका ब्रश हो या सिक्षक स्वैम हो अधिकान जगाओं पर कितनी जगा तो अपने चेत्र में भी दिशा की बैठा के मैं करता हूं बार बार हम लोग आगरा करते हैं कि भाईया सिक्षकों की भरती कीजे भरती में आप घोटाला कर देंगे बड़ भरती करकर सिक्षकों को विद्याले टक आप नहीं पहुंचाएंगे सिक्षा के गृते स्थर को लेकर हम लोगों ने इन से अगरा किया उसके बाद हमारे अंदाता किसान भाई एक طरح मारे प्रधान मंतरी जी किसानों की बात करते हैं उनके आई किसान इसकी हम लोग कल्बना भी नहीं कर सकते हैं खाद की जिस तरीके से काला बचारी हो रही है मुक्यमंत्री खामोशी से बैठे हुआ हैं दसवां पॉइंट स्वास्त आप सब जानता है हमारे मुक्यमंत्री जी खोद अपने स्वास्त का इलाज कराने दिल्ली जाते हजार किलो मीटर की चार्टर फ्लाइट करके क्यों क्योंकि उनको पता है कि अगर बिहार में अपना आख का उप्रेशन करा लिए मुक्यमंत्री तो उनकी भी आखों को निकलने की जोरत पर जाएगी जैसे मुजफरपूर में हुआ था ये कोई छोटी घटना नहीं है भाया दोनों आखों की रोशनी आपने चीन ली और आगरी पॉइंट जिस तरीके से चात्रों पर इन्होंने बरबरता बरसाई है वो रर भी एंटी पीसी के चात्रों भाया केंदर से वो अपनी मांग रखने जा रहे थे आप कहा ही कि लो उनके उपर लाठिया चला रहे हैं भाय कोई बहरा वेक्ती भी अभी तक उसका भी हिर्दे पिगल जाता है पर ये ऐसी गुंगी बहरी सरकार है कि इतने समय से ये लोग आंदोलन कर रहे हैं मुख्यमंत्री एक बार अपना मुख कोलना जरूरी नहीं समझते तो भाई जो मुख्यमंत्री हमारे दुख दर्द में ह विकास तक जाके और उसके बाद ये बात करते हैं बहिया की बहार में सुशाशन है बहार में विकास है बहिया बहार के दिवाने हैं हम लोग जान दे देंगे बहार के लिए और आने वाले समय में देखिएगा आज कि ये पंदरा तारी के तिहास में दर्द कर लिजी ये न ना सिर्व ये सरकार बदलेगी, ना सिर्न नितीश कुमार जाएंगे, बलकि जो नए सरकार आईगी वो बिहार फरस, बिहारी फरस के विजन को धरा तल पर उतार कर विक्सित बिहार बनाईगी. भाई मैंने नहीं बोला आप ही खहरे होंगे आपको भी लगना होगा भाई मैं अपरादी तो नहीं हूँ पर जिस तरीके से खदेरा गया है अगर अपरादियों के साथ ऐसा करते तो शायद बिहार में अपराद कम होना